पीपी सीजी 173 स्वास्थ और कल्यान के लिए मनव विज्ञान काफी इंपोर्टेंट एक लास रहने वाली है इसमें खास तोर से हम लोग जो इंपोर्टेंट चेप्टर हैं जो इंपोर्टन टोपिक हैं हम उनी के बारे में बात करेंगे अगर मैं इस पूरी बुक की बात र प्रहें और बारा के बारा चेप्टर जो हैं आपके लिए काफी इंपोर्टेंट हैं जिसके आपके लिए पढ़ना बहुत ज़्यदा जरूरी है जैसे आप सब्सक्राइब को पता है जून 2030 में जो आया था सो नंबर का पेपर होगा तीन घंटे का पेपर जैसे आप सब को पता होगा इख्जाम में टोटल 8 वщее जिसमें से आपको 50 के मेरे पांच कॉस्टन करने कितने को सब्सक्राइब के रहनेफे जैसे आप डर परेजे इसमें से इसमें दो भाग का और वाग को एक भाग मेंसे त्इन करना चोंख्या, सब्सक्राइब क्रस्रया, त्ठीक है जै कोशन देखो स्वास को परिभासित कीजिए स्वास के किनी तीन मोडल का बताओ एक कोशन पेपर और मैं आपको दिखा देता हूं जून 2022 का अगर आप लोग देखेंगे जून 2022 का रहेगा आपका यहां पर दीखेगा कल्यान की संकल्पना का वर्णन कीजिए स्वास विमारी क पहले चेप्टर में आपके कोशन मिलेंगे जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं तो देखेगा पहला चेप्टर आपका क्या रहेगा पहला दूसरा को मिला कर देखेगा स्वास्त क्या होता भाई मेरे यानि स्वास का पुर्भी मोड़ल क्या है और स्वास का भारती यह मोडल क्या है यानि भारत के लोग पर पहलें क्या शोता के वाई पर पो क्योंखिनी का मतलब सोड होने कि जीवनमें कभी दिमार मस होना स्वस्थ होने का मतल्ब हैए व्यक्ति बिमारा मसव्यक rivalry पर्ता एक the healthy life एक अच्छा स्वस्थ व्यक्ति यह थे और ही कहा जा सकता कि 10 साल हो गया कभी व्यमार नहीं पर Go कोई पी्च में लोग बताते हैं कभी आपके एक लुखाम नहीं पढ़ेगा तो इसके रोग जब को प्रतिरोधत। तो हमारे सरीम में ज़ो रोग प्रतिरोधत। ओंस्ट प्रतिरोधत। प्रतिरोधत। प्रति-चम्त होने का ये 1-1-1 मतलब नहीं कि लंबे समत थिमाना पड़ना ही Safe बलकि स्वास्त होता क्या है इसको लेकर के अलग-अलग हम यहां पर पर प्रिप्ट दिए अलग-अलग लोगों के दिश्पॉंट की हम लोग यहां पर बात करेंगे देगे गां ठीकर नीरव एक दस वर्स का लड़का है हाला कि वह हमेशा स्वत रहा है लेकिन हाल भी में उसे मोटापा होने का पता चला है डॉक्टर ने उसके मोटापे के लिए स्वास्त अहार में कमी को उत्तरदाई ठहराया है जिसमें फल और सब्गियों को सम्रित है जो ठीकर इस पाने में काम्याब रहे इस समय के दरह उन्हें उन्हेंने सराब का सेवन सुरू कर दिया धुमर पान यानि धूप पार भीया आरे क्या बीड़ी सिक्रेट उसको बोल गए ठीक पीना सुरू कर दिया जल्द ही आदत और लथ में विक्सित हो गया परणाम शुरूप ना कि तो पढ़ने बहुत अच्छा था लेकिन जब उसका एड़ पोलेज में होता है तो क्या करने लग जाता है वहीं नसा करने लग जाता है और नसा और एक मुर्पान करने इस उसकी दिया दिन पढ़ती रहती है उसके रिष्टे खराब हो जाती अपने दोस्तों की साथ घर प पर असकी चुलबिली लड़की थी अब एकांती और एक एकली रहने लग गई है उसने अपने दोस्तों के साथ बाचीत करना बंद कर दिया है इसकुल जाने से मना कर दिया है वह परियात रूप से खाने और सोने में सक्षम नहीं है उसके परिवारिक चिकिस्ता में उसे न भूजर जाता है तो तो हमें क्या प्रकार से मेरे डिपरेसन हो जाता है सबसे वनकित पहलू है आज कल Hatा हमारी जीवन से अधिक आराम गरों के अंदर रहने वाली हो गई है आज हम लोग भोजन में पीजा बरगर चिर्ष फोक आधी पर निर्भर हो रहे हैं ऐसी संभावना की जह जीवन सैली हमारे स्वास के लिए नुक्सान पहुंचा रही है और हमारी स्वास परणाली को गैर संचारी रोगों पढ़ते हैं इसके लामा पारम ठीक है पारसपरी का स्पताल के उप्चार को जीवन सैली से संभंदी व्यावरी को सच्छा माना है इस प्रकार स्वास पर ध्यान के इंदेत करने और कई असरों पर इससे निक्टान के लिए महात्पूर्ण है ना किवल स्वास पर्याव सिमाय को प्लग्द कराता है बलकि व्यक्ति के वीश स्वास जीवन सैली को देखो अगर हम क्याता है इससे हमारे सेफ पर बुरा प्रभाव पढ़ने के सास्ता हमारा है और Cartoon को रही है और किया ब्रकाइजी साथ्मेटक 것은 को नहीं दिखाए पड़ता वह सांका नंन्हीं पता चलता है पांस स्वास्त केवल हम लोगों को जो स्वास्त है स्वास्त है वलकि हमारी जीवन स्वास्त केवल हम स्वास्त रहने के लिए स्वास्त करता है अगर कोई व्यक्ति अवसाद में हैं इप्रेशन में हैं चिंता में हैं अगर स्वास्त को जनसाधन लोग क्या सोचते हैं और समझते हैं इसे समझने के लिए कई अध्यन किये गए हैं ज्यादा तर लोग स्वास्त को क्या समझते हैं स्वास्त का अर्थत कल्यान का सामाने भाव स्वास्त की पहचान रोगों के लक्षणों का भाव स्वास्त का अगर व्यक्ति लंगे समझतक बिमार नहीं पढ़ रहा इसका मतलब क्या है वह स्वास्त है वह सही है स्वास्त में देखा जा सकता कि चीजें जो कि एक व्यक्ति को जो सारी रूप से स्वास्त ऐसा करने हम सक्षम है स्वास्त हम क्या भाई जो व्यक्ति सारी से स्वास्त है अम से स्वास्त मानते हैं भाई जो व्यक्ति लंगे समझतक बिमार नहीं पढ़ा वो स्वास्त है ठीक है लेकिन अगर हम लोग स्वास्त पिसे कहते हैं भाई मेरे जो व्यक्ति स्वास्त तो है लेकिन कभी कभार वह बीमार भी पढ़ जाता है अगर आप गुलूप साल कर नहीं अगर आप पड़ी स्वास्थ होने का लख्षण है नहीं माना जाता है वीच वीच में साल दो साल में महीने छे महीने में स्वास्थ के तीन घटक है जिसे भाउना लक्षण अभिन्यास और पड़दर्दर्ण एक अध्यन में कहा गया था पाया गया था कि पांसो भुजूर्गति लोगों के अनुसार स्वास्थ जीवन समर्थ और सारीरिक कार की छमता है कोई लोग कहते हैं स्वास्थ क्या है कि आ है और आप हर काम को करने में सक्षम है यही आपका स्वास्थ है क्रोश जे भी स्वास्थ को पहचानने के लिए दारे को समझने आने के लिए का ध्यन किया है उन्होंने पाया कि पुराने प्रतिभागियों के लिए संदर में दारा स्वास्थ समस्याओं अन्पश्थित और स्वास्त का बढ़ावा करें सामाजिक का निर्भर करता है और यह स्वास्त हर व्यक्ति के लिए स्वस्त होने का हर आईवर वहीं बीस साल का लड़का उसके लिए स्वस्त होने का मतलब को बास अलग है , स्वास को प्राप्स करने के लिए हेल्स को प्राप्स की आ गया सब्द है यह एक पूरे होने की अवस्था पांचुनी सताब्दी इसापूर में परिभास अंगों के समझ स्पून काम काज अगर आपके सरीर के अंग पहले जितना नग है जितना नजे स्वास्ट yap काम कर ने उसृस्ट पर ध्यान किन्दित करती है जिसमें सारी रिक अंगों के साथ के साथ दर्द और आराम का नुद्ध है लेकिन स्वास्त के सास्त आपका मानतिक स्वास्त भी जुगा हुआ है जिसे कहा गया कि हमारी जीवन सैली पर्यावर निये कारकों में जल्वाई उपस्टी वाई गुनवत्ता जीवन सैली आदत पानी और भूजन की गुनवत्ता से भी स्वास्त कमन किया जाता है भाई हम जहां रहे हैं वहां की हवा कईती है हमारी आदत कईती है हमारा हम कैसा प स्वास्थ सब्दों के द्वारा प्रस्थ किया गया था जो की आहार के साथ ब्यायम पर भी दन स्वास्थ का मतलब यह नहीं कि तुम्हारे सरीर के अंग काम नहीं करते हैं यहीं स्वास्थ है स्वास्थ का मतलब है कि आप सारीर कूपने भी स्वास्थ हैं मांतिक भी आक्षी आक्सिजन लिए आपको अच्छा पानी मिले अच्छा भोजन मिले इसके जरीये भी स्वास्थ को परिभासित किया जा सकता है स्वास्त होने का मतलब पहले जबाने के लोग भाई यहीं समस्ते तिक भाई अगर कोई आदमे लंबे समतर दिमान नहीं पड़ा वहीं स्वास्त है अगर आपको अच्छी हवा नहीं मिलती अच्छी भोजन नहीं मिलता अच्छा खाना नहीं मिलता है तब भी आप स्वास्त नहीं है याँ हमारे स्वास्त में भोजन, खाना, पानी, हवा, हमारा रहन से नमारा उठना बैठना ये सारी चीजे जो होती हैं हमारे स्वास्त के साथ जूड़ी हुई है स्वास्त में हम लोग कह सकते कि अगर किसी व्यक्ति मिलता है चेती है उसी आदटे सही है उसका जीवन स्वास्त में जुरा हुए है अगर आप मांथिक युद्ध से विव्यक्ति का स्वास्त होना क्या है बहुत ज्यादा जरूरी है पहले लोग स्वास्त को सिरफ रोगों से समझते हैं अगर तुमको कोई रोग नहीं है अगर तुमको कोई विमारी नहीं है अगर किसी व्यक्ति को कोई रोग नहीं है डाक्टर के हाँ पास जाना नहीं पड़ा अगर तुमको कोई बिमारी नहीं है तब भी हम लोग उसको स्वास्तमान लेते थे तो यह जि ही है आप अछी हो मिल रही है अच्छा बोजन मिल रहा है अच्छा पानी आप जीमन जीने का तोर्थ करी का है इससे जरी वह स्वास्त को देखते हैं याि हमारा मानतिक स्वास्त या हमाणाशाशी क्छाया पह Champions साथी आज की स्वास्त की परिभाता क्या है पूरी तरह से बदल चुकी है पहले लोग स्वास्त की बारे कुछ अलग सोचते थे आप स्वास्त की परिभाता बिल्कुल बदल देखेगा उदाहरन के लिए प्राचीन युनानी संस्कृती में हमारे स्वास्त को चार भाव थी भई प्राचीन के लोग स्वास्त को चार रूप से मानते जैसे रक्त, पीला, पित, काली पित और कफ की भूमिका में विश्वास करती है संपूर रूप से स्वास्त की जाच क करती है प्राफीं जस्बीत्ता में प्रश्री विध्वानों में से एक ने अपने लेक का वर्णन किया है कि कैसे मन, थारीर औरा आत्मा पोफ पार्स्पर जुड़े हैं भई पोश्चिंगे लोग मांनते हैं कि अगर आपका मन स्वास्त है, northeast शारीर स्वस्थ आत्मा स्वस्थ हैं इनका तीनों का स्वस्थ होना क्या बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं हमारे स्वास को बनाय रखने के के लिए रातमा के धेनों जूड़े हुए हैं कि समय सताप्धिक दरान फ्रांसिसी दार्षनिक ने कहा था कि दोयतवाद मन और सरीर के समकालिन और बाद में दार्षनिक विजवानों ने प्रभाविक्या याँ अब जो है जो को भाई पश्चिम के लोग ज्यादा तर स्वास को चिकिस्था से मानते चिकिस्था याँ आप भी मा मन और सरीर से स्वास्थ होना बहुत ज़र ज़री है पश्चिम को लोग मानते कि इंसान को मन से सरीर से और आत्मा से यह तीनों चीज़े अगर आपकी स्वास्था हैं तभी आप स्वास्था हैं यह आपका मन स्वास्थ हो आपका सरीर स्वास्थ हो और आपकी आत्मा स्वा किसी स्वास्त के स्वास्त में मन और आत्मा में अध्यात्मिक्ता के तरा उधार्णाओं की कोई भूमिका नहीं है अगर आप पस्चिम देखोगे तो उसके स्वास्त में अध्यात्म की कोई भूमिका नहीं है अध्यात्मा को रुप्षे स्वास्तोना कोई जरूरी नहीं है स प्षपास्ट और पश्चमी दिश्कोन अंतर नहीं धाना है विमारी का काण किटानु और जीवानु के रूप में किसी सरीर के बाहर है इसके अलावा किटानु और जीवानु को हटाने के लिए इस्टमश्वास्व क्वलगधी के नितुम है जो कहते हैं वह जो व्यक्ति और जिवानों के जो सिंप्टम्स हैं वह अगर आपके नहीं तो भाई मेरे स्वास्त माना जाएगा इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि कि प्रणाली केवल सारीरिक अस्ता पर रोगियों का उक्चार करती है और इसकी संबेरना विश्वास के साथ सांख्रितिक अंदेखी करते संब्सांटी स्वास्त मानते हैं जी स्वास्त के विचार धार हा ऑी केल सारीर के अस्तर रोगियों का उक्चार करती है इस आपके जो बमड़ी है मेरे उसकाओ करती है स्वास्त के बीमारी चिकिस्ता और जयव चिकिस्ता क podéis बाइचि नोग मुटास्त है कि पूर पूरवी मोडल क्या पूरव के लोग क्या मांते हैं दिखेगा सभी पूरवी सभिता का मूल आधारे आए कि स्वास केवल बीमारी या उसके लक्षण की अनुपस्थिती से अधिक है यदि आप स्वस्त हैं तो आप खुसी कल्यान और जीवन की संतुस्थी का अनुभव करें करेंगे आप अपने समधाय के सदस के रूप में बहतर काम करने में सक्षम होंगे और लक्ष निधारित करने के लिए प्राप्ट करेंगे जो पूरव के लोग हैं वह मांते कि स्वस्त होने का मतलब सिरफ बीमारी की अनुपस्थिती नहीं है अगर आप लोग खुस हैं भर करती है और भारत चीन और जो पूरव की विचारधारा है वह स्वस्त को केवल बिमारी से नहीं बलकि आपकी प्रुती मन इससे भी देखती है इसको स्वस्त के रूप में क्या करती बताती है ठीक है पश्चिमी दिश्कोन के विप्रीत पूरवी सभता मुख रूप से स पूर्वी जो विचार धारा है वो अस्वास को समग रूप से देखती है याप मन से भी स्वास्त हों आप सरीर से भी स्वास्त हों आप मांसित रूप से भी स्वास्त हों आपको भोजन भी अच्छा मिल रहा हो आपको पानी भी अच्छा मिल रहा हो आपको हवा भी अच्छी पूरबी विचार दारा है और एक प्रकार से देख रही है अगर लोग बात रहें अब स्वास का भारती मोडल क्या है देखेगा स्वास पर पारंपरिक भारती दृस्त को समझाने के लिए महात्पूर्ण है कि स्वास के संस्कृतिक सब्द का स्वास क्या स्वास का अंत्रिक और रत का मतलब सचित इस प्रकार भारती परंपरे में स्वास होने का मतलब है आंत्रिक रूप से स्वास्त होना भारत में स्वास को क्या माना जाता अगर जियो व्यक्ति अंदर से स्वास् जो लोग है वो भाया आंत्रिक स्वास को मानते हैं इसका आर्थ है कि सभी विमारियों का कान हमारे भीतर है अगर हम भीतर से अगर हम अपने भीतर के परती सचेत हैं तो हम भाया स्वस्त हैं भारतिये परमपरा कहती भाया विमारिया भीतर स्याती आंत्रिक आंत्रिक रूसे व्यक्ति का सौश्वना बहुँ ज़दा जरूरी है। स्वास्तु में स्वास्तु मनो में स्वास्तु मों सब्रों स्वास्त रहा है नहीं सब्सक्राइब विज्ञान कल्यान का एक आवस्यक सर्थ है पारंपरिक भारतिय प्रणाली स्वास की संकल्पना में जैव चिकिस्था स्वास मोडल के विप्रीत है बिमारी के लक्षनों का किवल उप्चार करने की बजाए तभी पारंपरिक भारतिय उप्चार स्वास और भलाई को बहतर है वहारतिय स्वास्थ का मतलब या इंसान का विमारी के दिलाज करो लेकिन उसकी भलाई को बहतर बनाओ यही वहारतिय के लिए स्वास्थ है इंसान की भलाई के लिए स्वास्त को नागरिकों की बहतरी के लिए उनके कल्यान के लिए उनके बेलफेर के लिए सवास्त को देख हों अपकर रहें जो स्वास्त का मोडल है भारती मोडल करता आप सारीर क्रूप से विस्वास्त रहें आप मांसिक रूप से भी स्वास्त रहें आप बोधिक रूप से भी स्वास्त रहें आप मैतिक रूप से भी स्वास्त रहें और अध्यात्मिक रूप से अध्यात्मिक रूप से पूजा पाठ ये भी बया करो पूजा पाठ है और अध्यात्मिक रूप से स्वास्त रहो जो भारत स्वास्त का मतलब है भलाई को बहतर बनाना लोगों के जीवन को बहतर बनाना उनके कल्यान करना इस स्वास्त का हमारा भारतिय मोडल है आप समझ रहें पच्छिन का लोग तो सिरफ यहीं मानते हैं यह को आदमी थारे में बात करते हैं अच्छा जीवन जी रहा अच्छी अच्छी स्वास्त है मन खुलता है दिल खुलता है स्वास्ता थे खते स्वास्ता मोडल रहे हैं ऐस मभात्य को मान्थिख सामाजी यदि स्वահर के मैद voting है पूछेगा ये पूछेगा और आता ही आता है और इसको आपको लिख करके भी आना है ठीक है चलिए हम लोग अगला चेप्टर देख लेते हैं जो हमारा नेक्स है ठीक है तुम्हारा दूसरा चेप्टर क्या रहेगा स्वास्त और विमारी के मोडल स्वास्त और विमारी को ल स्वास और वीमारी मोडल मानता है कि अगर आप लोग वीमार पड़ रहे हैं ठीगे उसका इलाज कर दो व्यक्ति ठीग हो जाए यह स्वास को स्वास को समगर मानता है जो पूर भी मोडल है जिसको लोगों निशर्चकिल सवास को समुगर और निसरी मोडल मांनता है سवास का समाजिक मोडल जो मनो समाजिक मोडल कहता है कि भाई मेरे आप स्वास्ति रहेगा तो स्वास्त्त रहेगा जैowiemy स्माजिक मोडल कायथ कि अगर व्यक्ति स्वस्वास है उस मोडलन की बात करता है व्यक्ति के स्वस्वcak होने का बहुत ज़ typed है और यह समाघ यह मोडल व्यक्ति स्वस्व काम करेगा एक बोडल की बात करता है और सुस्वर्ण है आपका स्रीख का स्रार्ड़त काम करें तो समाज भी विया स्वास्थ स्वाश का समांजिक मोटल क्या कहता है इंसकी पहत्री के लिए है या व्यक्ति कि कल्यान की बात करता है या व्यक्ति और Efendimiz की कल्यान की बात करता है स्वास्त के तक व्यक्ति अगर व्यक्ति जो है वह सारी रूप से भी स्वास्त रहे मांतिक रूप से भी स्वास्त रहे समाजिक रूप से भी स्वास्त रहे और स्वास्त जो है वह समाज की भलाई के लिए है और व्यक्ति के तल्यान के लिए है व्यक्ति की भलाई के लिए है स्वास्ती ग्रोफ से समाजिक रूफ से तरे रूफ से इन सभी प्रकार से स्वस्तो व्यक्तिस्वास्त को स्वास्त को सारी जो सारी जुरूप से स्वास्त आपकी समाज के सल्यान के लिए इस चीज की बात कर रहा अरे काफी इंपोर्टेंट हो आपकी एक्जाम में आये गए आगा जो पहले चेप्टर में जिसकी हमने जिक्र किया था जो पुराव का मोडल है जो भार्पी मोडल है उसी को यहां उसी चीज को यहां पर बत अगर लगवागा रहां दूसरे चप्टर पहले चप्टर मिला करके को सब्सक्राइगा और यह काफी इंपोर्टेंट है इसको करके आपको जाना ही जाना इसको इसको छोड़ करके नहीं जाएगा इसको अच्छे से करना और 20-20 नंबर का पोस्टेंट आएगा ठीक टेबल स्वास का चिक इस्ता मोडल आप आपके सरीर में कोई परकार का रोग नहीं तो आप स्वास का आपई 8 परता कि आपके स्वास जो है गा'll you रोग जनक कारक जैसे की रासानीक उत्टेजक, बैक्टिरिया, भी गए कि जो इस प्रकार के बैक्टिरिया है, यह रोग है तौ आप बीमार, यह कता है यह स्वास का जो समगर मोडल कहता है कि आप सिर्फ सारी को ठीक कर देता है लेकिन स्वास का जो समगर मोडल है वो कहता है कि स्वास लाब को धुनियादी आयाम को पुनर घसित करता है यह कहता कि स्वास करता है जो स्वास करता है बिमारी को ठीक करने के लिए जो डॉक्टर की जरूरत क्या है जो समगर मोडल कहता है रोगी को चिकिस्ता के साथ सायोग करना चाहिए और निर्देशन का पलंग है बीमारी बिमार जिम्यदार है अप्शार के पर नाम क्या है तत्काल रहात जो कि चीकिस्ता मोडल कया था भी या कि बीमारी का द् dortos रोगी तो तुरंत रहत मिल जाए और जो समगर मोडल और सत tentang मरा पर होगा करता है यह क्रोगी करताकर लिए क्लiले पड़ां परहत शुळकरेक्स बिमार नहीं सब्कुरूपर्टरण काफी इंपोर्टन तरुट ए्ट स्वास में श्री अर्ष व्यक्ति की वहाइट के लिए आपकी बहत्री के लिए है लुप में उमा च्प्र रहेगा च्प्र नमबर थी क्या है क्लाण एक परिक्ट हैं ये इंप्पोर्टन के लिए रहेगा जैसे कि बहुत इंपोर्टन को लेकर के कोश्चन पूचे का यह चीवन हो इसमें बहुत ज़्यादा है अक्तर हम इसी लोगों को तंपर्थ में में आते हैं जो कहते हैं कि वैं तंहाव में ही अपने जीवन में तंहाव क्य दोरां पी जाने बादी हम लोग क्या करते हैं भाई मेरे महसूत करते हैं अगर आप लोग देखें कि आज कल यो सिनाव को सारी उसे निश्चित मांगी प्रक्रिया के रूप में वर्हनित किया गया है, जो उस पर बनी हुई, उन्हें आगे कहाई, यहां प्रक्रिया गैर गीशिस्टा है, तनाव को प्रभासित करесп literally करते भी तनाव क्या है तनाव जो है व्यक्ति को युवस्तान पहुंचाता है उसकी सक्तियों को कम करता है और स्वास्त को खराब करने में क्या तनाव की बड़ी भूजा क्या तनाव क्या करता है हमारे स्वास्ट को प्रभाविद कर सकता है हमें विमार कर सकता है और हमारी सक्षियों को कम कर सकता है तनाव है जब लोग किसी प्रकार का चैंसन देते गई वही तो तनाव है देखो तनाव को मन देखो यहां पर क्या करें जैसे हमारा तनाव की हम ल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर हम लोग तनाव की बात रहें फिर भी तनाव को एक और परिभासा है जो आप कर सकते हैं जो भाई व्यक्ति के स्वास को प्रभाविश कर सकते हैं अगर हमारे साथ कोई घटना घट गई है अगर कोई बात है सब हम लोग तनाव में जा सकते हैं यानि तनाव कई मेरे अचानक नहीं हो सकते हैं अब सब्सक्राइब करते हैं जिसमें क्या बोते हैं जो लड़के लड़के होता क्या बोते हैं इसमें तनाह हो जाता है अगर आप अगर आप पूरा नहीं कर पारें तब भी आपका तनाह हो जाएगा आप अपने काम को ले करके स्कूल कोलेज की जो परिष्टितियां है उस कान से व्यक्ति में भाई तनाव हो सकता है तनाव के बहुत सारे कारण है जैसे हो नहीं जाता है जिसे पती पत्नी में तलात लड़ाई जगडे इस कान से तनाव हो सकता है ठीक है तनाव हमारे जीव में जो घटनाय घट रही है हमको तनाव मिला सकते हैं आपके जीव में कोई ऐसे कुछ वेता ना कि कोई गटनाव में चले गए अगर आप सारी गूप से बीमार हैं सारी गूप से सबस्त नहीं है तब भी आपको तनाव होता तर डीप्रेशन हो सकता है आप अपने जिम्मेदार्यों को नहीं निभा पा रहें अगर आकने करते बल्यानि आपको जो करना आप पर नहीं पार रहे तब भी आपको तनाव हो शेमार बबीन में लिए मिलें क्या है देखो सनाव जो है नमक और काली मिल्च की तरह होता है सनाव देखो सनाव होना भी जरूरिया ज्यादा तनाव इतना हो ताकि आप गरी सतर्क रहें किसी चीज़ को ले करेगा अगर तनाव बिलकुल नहीं रहें तब भी नुख्तान ड़ेगा कि आप किसी काम को नहीं कर पाएंगे आप एक परकार से जिम्मेदार व्थ्क्ति बन जाएंगे आप समझ़ूरिये तनाव होना भी जरूरी है ताकि आप सस्क्र करें ताकि काम के पृटि जिम्मेदा आप उपने जिम्मेदारियों को निभा सके इसलिए तनाव होना जरूए है और तनाव इसलिए नहीं होना जरूए कि आप कितना तनाव न ले ले कि आप बिमार पढ़ जाएं किसी चीज़ को ले करके जैसे मालो भाई आप तुम सब पेपर परिष्छा दे रहे हो तुम सब जाओ बिमार पर जाओ हाथ चापने लगे बुफार कर जाए इतना भी तनाव लेना जरूरी ने तनाव कैसा से खाने में नमक और मिर्ट की तरह है यह इतना यनी मीडियम में होना चाहिए तनाव ज्यादा हो गया तब भी टेंसन है तनाव कम हो गया तब दो आदमी विल्क अच्छा ज़े तनाव के बुफार के बिमारी हो एक बाते हैं नेध नहीं आती इस तनाव की तनाव के परखेती हैं तनाव की प्रकार क 아 ders खराब हो सकता है या कि या स्था सदी के बाद नौकरी करना करने चाहिए शाघरात अतमक्त abla तनाव तनाव जो है हमारे लिए अच्छा भी हो सकता है और हमारे लिए खराब भी होका है आप समझ रहें तनाव अच्छा भी होता है अगर आप देखेंगे जैसे मालो भाई या तुम लोग पढ़ाई कर रहे हो तो तुमको थोड़ा बहुत तनाव लेना चाहिए अगर तुम लोग बिल्कुल भी तनाव होने लेगो तो पढ़ोगी ही नहीं समझ रहें एक बता रह सब्सक्राइब करते अप बढ़ाई लिखाई करेंगे अब बिल्कुल तनाव नहीं लेंगे कि आनीकारत बंज जाएगा आपके लिए ना अंकारत कैसे सकता अगर आपने ज़्यादा तनाव लेए सबसे जोड़ते हैं जब व्यक्तित सबसे सबसे ज़्यादा है जब हम लोग किसी चीज़ को ले सबसे ज़्यादा हो जाते हैं हो Rs I r t तो तनाव अच्छा भी है, खराब भी है, तनाव के कौन कौन सेलेक्षन है, तनाव तीन प्रकर, सारी रिक तनाव होता है, सारी रिक तनाव क्या भईया, सारी रिक तनाव उसको हम लोग बलते हैं, जैसे आपके पेट में पेट खराब हो गया है, सिर्दर्द है, माईग्रेन है दर्द है तीने में दर्द है दिल की धर्कन धर्दा धर्दा दोड़ रही है आपका मुझ सूख रहा है आपके सरीर में तनावा मान स्पेशियां तन गई है आपको बार-बार संक्रमन हो रहा है सारीरिक तनाव है संब्यक आत्मक तनाव क्या था है संब्यक यानि आप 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 चिर्चढै हो गए हैं, आपको अकेले पन महसूस हो रहा है, आप निर्स हो गए हैं आप अपने कान को सई से कर नहीं पा रहे हैं, आप आप शिन्ति चान को घ्याना का रहा हैं आप कोई decision नहीं ले पा रहे हैं, आप में निरासा है कि मनोबैग्यानिक तनाव होता है, तनाव का बेवहार किता है, अगर हम लोग तनाव लेंगे तो उससे क्या फरक पड़ेगा, तनाव लेने से हमारी नींद खराब हो जाती है, कई सालोग तनाव होने से माधक पतार दार हुआ रूपी ने लग जाते हैं, तनाव लेने से हम बिमार पड़ सकते हैं, हमारी भूख कम या जादा हो सकती है, तनाव लेने से हम कई बार जल्दी जल्दी बोलने लग जाते हैं, कई बार जल्दी जल्दी खाना खाने लग जाते हैं, तनाव की क्या है बिवहार में आई बार व्यक्ति टेंसनल ตरू निंद कम हो जाती है कोई कोई तनाम लगत भाया तनाम टेंसनल अमने लेयता से तो पी लगति कोई पी खाले लेया जाते हैं कुछ लिले द unt धिर की धड़कन चा तेथ धड़कना, पसीने आना, खायत पायर फूल जाना, तास में तकलीफ होना, दात पीशना, सिरध़ होना, मुँझ का सूख जाना, दर्ध होना, ठीकैre, पेट में एफन होना, ये सारीरिक तनाव है, मनो बैग्यानिक तनावी शिरचड़ापन हो जा चिंता होना कोई डिसीजन न ले पाना ठीक है खोए-खोए से रहना इस मुनोबैग्यानिक तनाव है संबेगात्मक तनाव क्या होता है जैसे यह आउसादें डिप्रेशन हो जाना गुस्ता करना इर्षय करना सरमाना यह खुद को गिल्टी फिल करना इस संबेगात्मक करोगे तो आपके काम प्रभावित हो सकते हैं नसावसा करने लग जाओगे तनाव लेने से आपकी कोई दुरघटना हो सकती है आप तेज चलोगे जल्दी जल्दी चलोगे आपकी भूख कम या जादा हो जाएगी नीन्द का कम या घट जाना तनाव का कान है आपमें डर बैच जाएगा भोजन करना या भोजन ना करना आपका समय खराब हो जाएगा आप गाली गलोज कर सकते हैं तनाव के कान से व्यक्ति कर सकता है। और इसको करके आना ही आना जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप समझ रहें, ठीक है, यह तीसरा चेप्टर काफी इंपोर्टेंट है, ठीक है, और पेपर में पूछा जाता जो जो चीज़े मैंने बताई है, इसको करके आना ही आना, किसी के साथ हमारा तीसरा चेप्टर समाप प्रनायता में योगदान देने वाले कारक कारण से हम लोगों के तनाव के अनेकार्ण आगर आप देखें तनाव की प्रणायता में योगदान देने वाले कार्ण इंपोर्टेंट है सनाव के मध्यस्त कार्ण कार्ण काई यह नीग कार्ण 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 ऑफ इसकी बात को द्यान करें लेने के लिए इस वद्वेक्ती की प्रविर्टि के रूप में वनित की जा क्या है ऐसे ब्यक्ति जो तनाओ की प्रणयेता यह धूसरों की कोई कम ले रहा हो यार तनाव के तो बहुत सारे कार्ण है पढ़ायता जिसे अगर आप देखेंगे टाइप A व्यक्ति के चिंतन अनुभाव करने और विभार करने की आदतों का अस्थाई प्रविर्ति के रूप में का जाता है व्यक्तिकत लक्षणा को किवल ना किवल व्य कोई एक्जाम का तनाव जादा हो और कोई एक्जाम व्यक्ति का तनाव नहीं ले रहा हो कोई कोई स्टूडेंट इतना तनाव ले रहा एक्जाम का की विचारा हाथ चाप रहा है परिष्छा में काप जा रहा है और कोई बिल्कुल भी तनाव नहीं ले रहा है तो व्यक्त कि में तनाव के अनुभाव जो है अलग अलग होते हैं हर जरीमें तनाव बिल्कुल अलग होता है हो सकता कि कि को जान हों कівको कम हो कि इसठी भीवा का तनाव LM में आपसे रहेगा संख जोड़ता है और इस प्रकार वह यह दूसरे देखते हैं अपने अप्वोडिंग यह निए प्रकार से कंपेयर करते हैं तब हमें तनाव ज्यादा होता वेक्टी में जिसे मालोब मैं पढ़ाता हूं और कोई भी पढ़ा रहा हूं उसके पास बहुत लोग पढ़ रहे हो तो अगर मैं compare करूँगा भई उनके पास ज़्याद आदमी पढ़ रहा है मेरे को तनाव हो जाएगा यार समझे रहे हो यार कंपेर करने से भी इंसान में तनाव हो जाता जी ठीक है आए हम टाइप A तनाव की बात देंगे उन कारणों में से हो सकता है जो व्यक्ति के तनाव के लिए अध अधिक सतर्क होते हैं और उरता वाद प्रतिस करते हैं वह निश्ची समझ सीमा के भीतर ही इतना संभह हो सके करते हैं अधिक प्राप्त करना चाते ही है ऐसे व्यक्ति चिर्चड़े होने की समवाना करे एस से लोगों में आगे जाने का ज़जबा है जो लोग दूसरों से अच्छा करने की कोशिद करते हैं उन लोगों में चिर्चड़ापन होने की संभाना है जो आदमी बात-बात पर नकरे कर रहा है बात-बात पर गुस्ता कर रहा है इससा मतलब धीरे-धीरे भईया तनाव आ रहा है जो लोगों जिन लोगों में धाइर की कमी है आतम दिषवास की कमी है जो करना ले को आघर कोई व्यक्ति swamp लेकर के बहुत ज़्यदा अंसिकर्ण करता भया मेरी तो इज्जत चली जाएगी जैसे बहुत सारे बच्चे पेपर देने जा रहे हैं परिश्चा दे जा रहे हैं पेपर मेरी ज्यते चले जाएगा यह हम लोग खुद को सुरक्षित रही अंसेफ यह अगर कोई व्यक्ति खुद को आसुलक्षित महसूस कर रहा है व्याग तो क्या अब आ जैगा जैसे मालोज मैं परधान मंतरी हम ठीक है अब हैं मुझे लगरा है भ्गवान क्या पहता कोई कितंतन बादी मुझे मार करके चला जाएगा क्या है मेरेको गॉफ चेंजन हो जाएगा यार मेरे कोई लड़की में तना हो सकता है आसे को भी लड़की या कोई लड़की है घर परिवार में कहीं आ रही है यार जा रही है उसको भी अगर अब आरा लोग अपनी स्क्राशल लेकर बाइब लेकर चार लोग क्या कहेंगे वह यौ़ door काम करने की इस्चुक है अगर मुझे पढ़ानी है अगर लेट हो जाता लेट लेट लेकी बजा तो मुझे टेंस हो जाता है अगर मेरा वीडियो अप्लोड नहीं रोफोज भी के जो लोग अपने काम के प्रती बहुत सजग हैं बहुत इमांदार हैं अगर उनका काम नहीं तहतंे हो जाता है समय पर काम ना होना या काम में देरी होना या भी हमारे तनाओ कारण हो सकता है अगला क्या आतियात आक्रमक्ता जो लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं काम करने के बरती लेकिन अगर उनमें आतम विश्वास्ती कभी कमी हो जाती देखाओगा ना जो लोग आतम विश्वास्ती कमी में हमें तनाव ला देगी आतियात आक्रमक्ता निटाइस रहते हैं वा दूसरों मैं समझे कई बार हमें हमारे मन में परने का Χार्ण साथ ऐस को Iep good औन अगर कई सोच है तो आपको अबकर्सा नहीं है अपने उपर संदेह क्या हुसा स्गb FA तो पर संदेह है जर्ण या अपको लगता कि हमें कुछ करूह। मेरे से गलत हो जाएगा जहाभी कार्ण हो सकता है कि आप में तना हो सकता है अगर व्यक्ति में आतम विश्वास नहीं है कोई काम कर रहा है उसको लगरा भूया मेरे से काम नहीं होगा तब आपको तना हो सकता है यह तना के कार्ण है सारे आतम विश्वास की और जाना यह जो अब यक्ति दूसरों की बातों पर नाराध हो जाता है, यह भी कान सकता है कि हम में तनाव हो गाई दूसरों के जो उग्देश हैं, जो तरगेट है, जो मूल है, उस्ते भी हम लोग कई बार तनाव में आ जाते हैं, जिसे मालो कि तुम एक कौपी किताब की दुकान है, तुम्हारे बगल भी कुपी कीताब की दुकान है, वैक्ती ज्ञादा एक्टरेक्टिव काम कर रहा है, ज्यादा उसलुप कूर पूच करके काम कर तुम्हारे तुमको तनाव हो जाएगा कमज़ रहो यानि क्या है कि हम लोग अगर किसी व्यक्ति के बाद किसी व्यक्ति को देख करके निरास हो जाते हैं किसी की बाते को सुनकर के हमको परोध हाता है या हम हुद्रों को देख करके खुद को विल्टी फिल करते हैं ठीक है एक परकार से तो यहां भी मेरे मेरे कारण नहीं करते हैं किसी को लगते हैं मैं फुलखिलि नहीं कर पाएँ अगर इंट degradation करना हो जाएगा अब समधना समधना की कोई है अपने बच्छे कंपे नहीं कर रही हूं कर रही है अगर मां को लगता है पने बच्चे के लिए उतना नहीं चाहिए ठाप कि तुछ सब्सक्राइब करता हूं तो मैं पूरत रहा हूंगा अगर ऐसी परकार की बात है अगर आपको तनाव होगा ही होगा है सारे तनाव के कारण है विलंबन विलंबन का मतलब यानि अगर चाल मठोल करना काम में देरी होना ये सारे तनाव के कारण हो सकते हैं अगर आपको अपने काम में मन नहीं लग रहा तनाव कारण हो सकता है अगर तुम कहीं पर लेट पहुंच रहे हो अगर तुम्हारा काम दे काणु से तना हो सकता है अगर आपका काम लेट है लकीव वसकान हो हैं घड़ाइ निरास हो गई पढूगा निरास हो गई तुम पढ़ते लिखते हो पढ़ाई वहूत कर रहे हो आप हो नूकरी नहीं नोकरी बहुत समक्रान परिए है यह भी तनाव का अकाका निरासा भी अमारे तनाव को तती है तो तनावår के कौन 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 से कणा है किनकिन कांदों से तना होता है एक जाम के पॉइंट एगा ». कीची को छोड़ करके नहीं आना ठीक है जो मैंने बताई इसी point बनाते करना है देखेगा अगला जो बाराच चप्ट रहेगा क्या है तनाव के प्रभाव भई मैं अगर हम लोग तनाव के लेंगे तो हमारे हमारे उपर क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा सबसे पहले हमारे स् पर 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 जैसे पती पत्नी के संबंध है यह समझ लोग तो अगर आप लोग तनाव लेगी तो पर पर पढ़ेगा तनाव का पर पढ़ता है अगर आप लोग तनाव लेगे तो भई आपको तनाव लेंगे तो इस पर की बिमारिया इस परकार की रोग आप पर होता है तनाव से ब्यक्ती के स्वास पर सकते जदा प्रभाव पढ़ता है वही आपको हिर्दय रोग हो सकता है ठीगए दिल की धर्गन बढ़ सकती है हाटा टैका सकता है अगर आप लोग तनाव लेंगे आपके सर में दर्ध होगा आपको तीड़ा होगी आपको अलसर हो सकता है बल युकर ही सकती है बलेट पेशर हए सकता है और हमारे गूद्ये पर इसका बुरोव प्रभाव पड़सकता है अगर हम लोग कर्या हैcancer घो सकता है अगर अगर आप लोग Tना लेंगे अने रइने से अंहिड को माइग्रेन हो सकता है आपको इतनी संदै ना संदर्द हो मेरे सरपप सकता हैTwo संदhr से हुज सकते हैं तमाम आपको सारी थिक लक्षन है तनाव इन्टिंगे त्रवाप जो लोग लेते हैं थे लेते लेते हैं उसकी सरागी दिरी पीयद दराप पीना दारुत पीना दाणजा पीना भांग पीना इस प्रकार के कांड़ कारने लिए याझी जब व्यक्ति तनव लेता है तब उसको प्रकार कि वो नसा खोरी करने लग जाता है यह सब तनाव का व्यक्ति के स्वास पर प्रभाव पड़ता है अगला की तनाव लेने से हमारे भुषपादन पर प्रभाव पड़ेगा अगर आपको इनौकरी चाहरी करें तो आगर आप लोग तनाव लेंगे तो उस पर भी आपका पुर पुर्भाव पड़ता है अगर आप लोग लंबे समत गरगा तनाव में रहेंगे तो आपका काम काज अच्छे से नहीं हो पाएगा ना तो आप टाइम पर आएंगे ना तो आप टाइम पर जाएंगे आपका मन किसी काम में नहीं लगेगा तनाव होने से तो आपका जो काम है अच्छा नहीं होगा यह आपको दुनिया भर की डाट वांट पड़ेगी नौकरी से निकाल दिये जाओगे समझ रहों तनाव का हमारे काम पर बुरा प्रभाव पड़ता है तनाव लेने से क्या होगा आप भूलने लग जाओगे किसी भी चीज़ को भूलने लग जाओग तनाव है आपको क्या कोई की झाओध नहीं रहेंगी तन लेने से आप जो संगण्धन आप जहां नोकरी करते हैं वहाँ प्र भी काम नहीं चारा पर प्रभाव जिसे मैं कोई नौकरी करता हूं परिए मेरा है अगर तब गुष्टा कर जाता हूं कि और्ट उने लने लग जाता है वही मेरा कहिने का मश्चर्ट है कि अगर कोई व्यंक्ति तण्यव लेगा उसका कम अच्छे नहीं हो पाएगा उसे काम पर बुरा प्रभाव पढ़ेगा तनाव का हमारे वर्थ पर हमारे काम पर बुरा प्रभाव पढ़ता है अगर हम कोई लिखा पढ़ी का काम करते हैं एक्स वाई जड़ आप कोई भी वर्द करते कोई भी नौकरी करते हैं अगर आप तनाव लेंगे टेंसल लेंगे तो उसको आपके काम पर भाई मेरे पुरा प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा यह 100% करेक्ट है अब तनाव का बुरा प्रभाव होगा अब तनाव का बातों पर गुसा करने लगा घ्रख़। शोटे बातों पर गुस्ता करने लग जाएगा कुछे भी बलोगे तो उखड़ जाएगा अच्छी बात बोलोगा तब भी गुस्ता गड़ेगा हुआ तो पती पतनी के संबंदों में तरार अपड़ सकती है कई बार ऐसा होता है कि किसी की पतनी छोड़ करके चली गई वाइफ ने डिपोस दे दिया वैसे भाग जवाग गई तब भी व्यक्ति में तनाव का हमारे संबंदों पर बुरा प्रुबाव पड़ता है जैसे तुम तनाव लेगा तो घर में लड़ाई होगा जगड़ा होग तुम किसी से दंक से बात नहीं करोगे दंक सीट नहीं करोगे कोई लेडा तो काटने को दडर रहन। अगर तुम चुर्चणे रहो गए तो हर व्यक्ति से तुमारे रिष्टे खराब हो जाएंगे पूरा पुरबहाव करता है और जब भी आप रोग सब्सक्राब हो सब्स लिटे का संबंद हो यह सारे संबंद्यों में एक प्रकार से दिक्कत आएगी भाई मेरे आप समझ रहो यह भी व्यक्ति तुम leegawy तो उसके संभ़ाब हो सकते हैं और उसके संभड़ performers कम नहां ह मैं बता रहा हूं सुनो जैसे अगर तुम कोई तनाव ले रहे हो तुम क्या करो सराब पीने लग जाओगे तुम को नींद कम हो जाएगी तो इसे तुम्हारी सिर्फ खराब होगे घर में लडाई जगड़ा होगा तारू पी करके आओगे तुम क्या होगा इसका हमारे स्वा है परके तुम क्या करोगे यहीं सनाव का हमारे संबंधों पर हमारे यृलेशन पर चौपर में आयगा है इसको लिख करके आना समझो तनाव क्या प्रभाव पढ़ेगा पूंज़का देखिए गा अगला चप्र हैगा इंप़र्टेंट है सब्सक्र चा तनाव परबंधन क कर सकते हैं तो भाई तनाव प्रबंदन की सबसे बड़ी तकनीक है रिलैक्सेशन विश्राम लेज़ना जिसे मालो कि तुम भाई कोई नौकरी चाकरी करते हो तुमको बहुत टैंक तन दे रहे हैं तो नौकरी से कुछ दिन भाई आराम ले लो इससे तुम्हारा तनाव कम हो जायेगा जाएक हैं यह सबसे बड़ा तारण है अगर सब ज्यादा सनाव नौकुरी चाकरी से उरहा है जो लोग भरकी है अच्छा तरीका है रिलैक्सें व्रेक्स का जों आई विश्राम ले लो भरेक लो और जो आदमी काम कर रहा हो नौकरी कर रहा हो बहलो तुम 10 शाल से नौकरी करे जा रहे हो, गेली आ रहे हो जा रहे हो वही काम करे हो पर लोग तो सारी किंटाएं सारी तेंचन कम हो जाएंगी अगर आप लोग डिक ले लोगे धूल करो काम को थोड़े दिन के लिए रोक दो जैना को क्म करने का सबसे अच्छा चरीका क्रेंग को लुकर को तनाव हो रहा है तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते अपने तनाव को कम करते हैं दूसरा तरीका है ध्यान अगर आप और मैडिटेसन एक अईसी तकनीक है जो हमारे तनाव को क्या कर सकती है क्या कर सकती है ? जिसे मालो आप तुम बैट जाओ तुबह शह बजे उठो शाथ बजे उठो बैट जाओ और आख बंद करो और गया को सकता अगर क्या हो सकता है योग करने से यह योग एक ड़िया सीजा तनाव को कि एकिस्ट प्रकार्ण करने चोड़ेशे में आपको कम हो जाएगा ज्यादा तर लोगों को तनाव कान सब्सक्राइब आपना करने से कम करने से तुम तो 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 तम्हारा दो दिन में खतम हो जाएगा आप तनाव करते हैं ठीक है और हम लोग हमेसा दूसरों से अपनी तूलना कर रहे हैं कि अधमिया ऐसे कर ले रहा मैं नहीं कर पारा हूं गो आगे बढ़ जारा मैं नहीं प्र पार रहा हूं इन काणों से भी हम लोगों को त्याता भाई मेरे तना अग्म होता है ज्यादा तर लोगों को आज जो तना हो रहा है कम सूना ज्यादा काम करना मीरे जैसे लोगों इतना नींद ही कम कर दिये हैं जैसे मैं अपनी मिल्चिवादों में बहुत कम सोता हूं तो क्या है नींद कम लेना भी आपके तनाव को कम तनाव का कान है इसलिए हमें अगर हम लोग पूरी नींद लेंगे सही टाइम से उठेंगे यह भी आमारे तनाव को कम कर सकती है इसके जरी अपना पुरबंधन कर सकते हैं अपने तनाव को कम कर सकते हैं यह सारे कान है बात बात पे घुस्पा मत करो किर्षिड़े मत हो जाओ ठीक है कोई अगर कुछ बोल रहा है उसकी बात को ध्यान को सुनो तब जब आप दो ठीक है इसा ने बीच में बोल पड़ोगे इस सारी कानों से तना होगा किसी लड़ाई जगड़ा मत परो किसी लड़ाई जगड़ा करनेते हम लोगों को ज्यादा तना होता है थोड़ा स्तांत रहिए थंड़ा पानी पीज़े भाई उच्छा क्या होगा आपको तनाव प्रवंदन के सारी तक्नीके हैं जिसे आपको तना होगा बिल्कुल कम हो जागा यहां पर टेक्निक दे रहते हैं और बहुत इंपोर्टेंट कोशनरे पेपर में आता ही आता है और पूछा जाएगा कि तनाव-प्रवंधन की तकिकों पर बारे बताए ठीच देखिए गा आंक unfर चर्टर नूबर 8 क्या है तना प्रवंधन की तक्निक 2-2 समय परवंधन करने से टनाव परवंधन सकता है जहे जो आपके करछी है तुम कोई आक नवक्री करते हो नोकरी करने में अगर आप ने होगा सही समय कम हो जाएगा अगर तुम सही ताइम से पढ़ाई करोगे तो आप अच्छे नमर उसे पास होगे अगर माले तुमने पूरे साल भर पढ़ाई नहीं की है तो एक्जाम जैसे जैसे पास होजेगा आप सेंसर में चले जाओगे क्या है कि आपने ताइम को अच्छे से नहीं किया आपने सही ताइम से पढ़ाई नहीं की यह कान समय प्रवंधन करने से आमेरे ताइम में कम हो जाएगा हमें जो तनाव है वो बिल्कुल कम हो जाएगा अगर कोई बच्चा पूरा साल पढ़ेगा तो पेपर से टाइम पर उसको एक परसें सा तनाव नहीं होगा और कोई बच्चा पढ़ी नहीं रहा है वहीं तनाव तो होगा यह अगर आप कोई नौकरी करते हो वहाँ पर लेट पहुंचे रहे हो तो तनाव होगा अगर तुम घर पर नहीं आते जाते हो घर पर लेट पहुंचे तो लड़ाई जगड़ा होगा इसे भी तनाव होगा तो समय परधन करना पहुंचे अगर तुम सही टाइम से सोगे सही टाइम से उठोगे तो आपको किसी प्रकार का तना प्रवन्दन अच्छा नहीं है अगर आप टाइम मेनेघ्मेंट नहीं करना बहुत जदा जरूरी है जो लोग टाइम तरी इसको प्रवंदन को ब्रबंदन कर लेंगा सब्सक्राइब, इसलिए साल पढ़ेगा अगर हम लोग समय पनन करेंगे तो हमारा जो तनाह होगा वा बिलकुल कम हो जाएगा बिलकुल घट गड़ जाएगा और यह काफी important चप्टर है इस चेप्टर को लेकर करके एक्जाम बेक पोस्टन आता ही जाता है इसको आपको जो मेरता है इसको आपको क्या करना लिख करके आना कोई भी छोड़ करके नहीं जाएगा ठीक है